एक घंटे में आप कलाई का हिसाब से फंदे लेकर ये dastane किसी भी साइज में बना सकते हैं और ये dastane दोनों साइड से आप पहन सकते हैं, फ्रंट और बैक दोनों साइड से एक ही डिजाइन बनकर आता है। और ये लार्ज साइज का है, ये आप आसानी से किसी भी साइज का बना सकते हैं। इसके लिए थ्री पला का धागा और टेन नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। अब देखिए इसी तरीके से इधर मैं फंदे डालती हूँ। फंदे इसमें फोर्टी एट फंदे डालूंगी। साइज का हिसाब से फंदे कम बेसी करा सकते हैं। ये आपको कलाई का हिसाब से फंदे लेकर बनाना है। ये सिर्फ एक घंटे का अंदर अंदर बनकर रेडी होता है। बहुत ही ईजी है बनाने में। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब देखिए धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई। इसमें मैं वन बाई वन का रिब डिजाइन बनाने वाली हूँ, एक उल्टा एक सीधा बिनकर। अब देखिए फिर एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, इसी तरीके से आपको बिनना है। इसी तरीके से बिनने से इसका सीधी और उल्टी दोनों साइड में इसी पैटर्न बनकर आता है। अब देखिए फिर एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, इसी तरीके से बिनने है। अब देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, लास्ट का फंदा उल्टा। अब देखिए इसका दूसरी साइड से फिर दूसरी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई। इसी तरीके से आपको बिनना है। दोनों साइड से ये एक ही डिजाइन बनकर आता है। इसकी जगह आप किसी भी बॉर्डर डिजाइन डाल सकते हैं, जो फ्लेक्सिबल होता है वो बॉर्डर डिजाइन इसका ऊपर डाल सकते हैं। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए मैं इतनी बीन चुकी हूँ। ये आपका कलाई में आएगा। अब देखिए ये कलाई में आने के बाद इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बीनने है। ये कितनी बना रही हूँ मैं नाप कर भी दिखा रही हूँ। तो देखिए ये दो इंच का बना रही हूँ मैं। अब देखिए इतनी दो इंच का बनने के बाद इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बीनने है। ये मैं लार्ज साइज का जेंट्स के लिए बना रही हूँ। इसमें फोर्टी एट फंदे हैं। फोर्टी एट फंदे होने के बाद इसका ऊपर आपको फंदे बढ़ाकर बनानी है और फंदे बढ़ानी देखिए किस तरीके से ये लेना है और चढ़ा देना है, फिर सीधी बिनना है। इसी तरीके से आपको फंदे बढ़ाकर बिनने हैं। अब देखिए एक इधर बढ़ाने के बाद एक दो तीन चार पाँच, पाँच बिन रही हूँ, फिर इधर एक फंदे बढ़ा रही हूँ। इसी तरीके से इधर दस फंदे बढ़ानी है, मतलब फोर्टी एट फंदे में दस फंदे बढ़ाकर फिफ्टी एट फंदे बनानी है। ये कलाई का हिसाब से फंदे लेकर आप किसी भी साइज में बना सकते हैं। अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो दो वर्ष से पाँच वर्ष का बेबी के लिए आपको इसी तरीके से पाँच फंदे बढ़ाकर बिनने हैं। अगर उससे भी बड़ा साइज का बनाना चाहते हैं तो पाँच वर्ष से बारह तेरह वर्ष का बेबी के लिए तो इसी तरीके से सात फंदे बढ़ाकर बीन सकते हैं। और लार्ज साइज और मीडियम साइज के लिए कलाई के हिसाब से फंदे नापना है और फिर उसका ऊपर इसी तरीके से दस फंदे बढ़ाकर बना सकते हैं। अब देखिए मैं इसका ऊपर दस फंदे बढ़ाती हूँ। अब देखिए इसी तरीके से फंदे बढ़ाकर मैं बीन रही हूँ। तो देखिए इधर भी एक फंदे बढ़ाते हैं।
एक फंदे बढ़ाने के बाद बाकी का दो फंदे फिर सीधी सीधी। अब देखिए इधर मैं दस फंदे बढ़ा चुकी हूँ। अब देखिए दस फंदे बढ़ाने के बाद इसका ऊपर अट्ठावन फंदे हो चुका है। अब देखिए इसका बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टे बिनाई बीनने हैं। अब देखिए इसी तरीके से बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट का फंदे भी उल्टे बिनाई इस तरीके से बीनने हैं बैक साइड में। अब देखिए फिर सीधी साइड से अभी तक हम टेन नंबर का सिलाई से बीनते आ रहे थे, पर इसका ऊपर नाइन नंबर का सिलाई से बीनने हैं। अब देखिए किस तरीके से फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए यहाँ से आपको ट्वेंटी नाइन फंदे सीधी सीधी बना लेना है, मतलब टोटल फंदे को आपको दो भाग में डिवाइड करके बीनना है। मतलब आप जितनी भी साइज का बना रहे हैं इसी तरीके से दो भाग में लगाकर बनाइएगा। अब देखिए ये जो हम बीनते आ रहे थे ये आपको इस तरीके से सीधी साइड में लेकर आना है। अब देखिए इसका ऊपर मैं डबल पॉइंटेड नीडल का यूज़ कर रही हूँ। क्या है कि ये जो हम बीनते आ रहे हैं ये धागा ये साइड में है, इसलिए आपको इसको बीनने के लिए इस तरीके से डबल पॉइंटेड नीडल में एक एक करते हुए फंदे चढ़ानी है। एक बार ऊपर का फंदे चढ़ानी है और एक बार नीचे नीडल का। इसी तरीके से आपको एक एक बार एक एक नीडल का फंदे लेते हुए डालते जाना है सिलाई का ऊपर। अगर आपके पास डबल पॉइंटेड नीडल नहीं है तो आपको इसी नीडल को दूसरी साइड से डालना होता है। इस साइड से दोनों को डालने के बाद आप इसका ऊपर बीन सकते हैं। एक बार नीचे का, फिर एक बार ऊपर का, फिर एक बार नीचे का, एक बार ऊपर का, फिर एक बार नीचे का, इसी तरीके से आपको। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बीनने बीनने है। इसके लिए मैं इसका ऊपर नाइन नंबर का सिलाई का यूज़ करने वाली हूँ। अब देखिए यहाँ से हमारा बिनाई शुरू होता है। तो देखिए फर्स्ट फंदे आपको बिना बिना उतार भी सकते हैं और बीन भी सकते हैं। अब देखिए यहाँ से ये बैक साइड का सीधी नज़र आ रहा है, इसको आपको बिना बिना उतारनी है। देख रहे हैं इस तरीके से जो गांठ वाला है उल्टी बुनाई का, इसको आपको बीनने है। बैक साइड का सीधी फंदे बिना बिना और फ्रंट साइड का उल्टी फंदे उल्टी बिनाई, इसी तरीके से आपको बीनते जाना है। देखिए बैक साइड का सीधी बिना बिना उतारना है और ऊपर का उल्टी फंदे बीनना है। इसी तरीके से आपको बीनते जाना है इसका ऊपर। इसमें हमारा दो पल्ले हैं, एक नीचे का और एक ऊपर का। जो नीचे का है वो सीधी है और जो ऊपर का है वो उल्टी है।
अगर आप थोड़ी से भी गलती कर कर ये जो सीधी फंदे हैं ये बिनेंगे तो ये एक आपस में कनेक्ट हो जाता है। देखिए इस तरीके से एक गैप है दोनों का बीच में, वो जुड़ जाता है नीचे का और ऊपर का पल्ले, जिसकी वजह से ये जो gloves है ये बिगड़ जाता है। इसलिए आपको ध्यान से बिनना है। जो ऊपर का पैनल का है उसको बिनना है, नीचे का सीधी पैनल का आपको बिना बिना उतारना है। अब देखिए इसी तरीके से बिनते हुए बनाएंगे। गांठ वाला बीनना है, पीछे का सीधी फंदे बिना बिना उतारना है। गांठ वाला बीनना है, नीचे का सीधी वाला बिना बिना, ऊपर का गांठ वाला बीनना है, नीचे का सीधी वाला बिना बिना। इसी बात को बार बार रिपीट करते हुए इसका ऊपर बीनते जाना है। देखिए इधर फर्स्ट वाला उल्टा फंदा आ रहा है इसलिए बीनना है। अब देखिए नीचे का सीधी वाला बिना बिना, ऊपर का उल्टी वाला बीनना है, नीचे का सीधी वाला बिना बिना। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए इसी तरीके से आपको इसका ऊपर बीनते जाना है। अब देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ। अब देखिए इसका ऊपर ये वाला औंठे बनानी है। अब देखिए किस तरीके से ये गांठ वाला है फर्स्ट फंदा, इसलिए बीनने है। अब देखिए पीछे का सीधी वाला बिना बिना, फिर गांठ वाला बीन। देखिए इसी तरीके से तेरह फंदे आपको बीनना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। ये साइज का हिसाब से फंदे कम बेसी रख कर बना सकते हैं। तो देखिए इसका ऊपर फिर ये बैक साइड का सीधी फंदे बिना बिना। अब देखिए ये गांठ वाला बीनना है, पीछे का सीधी फंदे बिना बिना, फ्रंट का गांठ वाला उल्टी बिना। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। बैक साइड का बिना बिना, फ्रंट साइड का बीनने है। अब देखिए लास्ट का सीधी है इसलिए बिना बिना। तो देखिए फिर दूसरी साइड पलटनी है। दूसरी साइड फर्स्ट वाला गांठ वाला आ रहा है इसलिए बीनने है। सीधी फंदे बिना बिना, गांठ वाला बीनना है, सीधी वाला बिना बिना, गांठ वाला बीनना है। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए ये पीछे का सीधी बिना बिना गांठ वाला बीनना है। इसी बात को रिपीट करते हुए जितनी इसका लंबाई है उतनी आपको बीनना है। अब देखिए ये लंबाई पूरा हो चुका है, मतलब जितनी इसका लंबाई है उतनी आपको बनानी है। और इतनी बीनने के बाद ये फंदे इस तरीके से निकालनी है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आएगा, बीच में होल होता है इस तरीके से। अब देखिए इधर से आपको एक एक फंदे लेते हुए आपको ये सुई डालनी है।
देखिए इस तरीके से। फिर बाकी का फंदे भी इसी तरीके से डालेंगे। अब देखिए ये डालने के बाद ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए फिर एक बार सारी फंदे में सुई डालनी है। अब देखिए ये इस तरीके से बनने के बाद इसका ऊपर एक दो बार लॉक लगानी है। इस तरीके से आप चाहे तो एक बार और लॉक लगा सकते हैं, ये मजबूत बने इसलिए। अब देखिए ये धागा कट कर सकते हैं। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इतनी बनने के बाद इसका ऊपर नीचे इधर से आपको धागा लगाकर बीनना है। अब देखिए ये जो होल है इसी होल से आपको धागा डालनी है। देखिए ये धागा थोड़ी खींचना है और खींचने के बाद इधर गांठ लगानी है ताकि ये ना गिरे। ये फर्स्ट वाला सीधी फंदे इसलिए बिना बिना गांठ वाला बीनना है, सीधी फंदे बिना बिना गांठ वाला बीनना है। इसी बात को रिपीट करेंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। लास्ट का सीधी फंदे है इसलिए बिना बिना। अब देखिए ये यहाँ तक बन चुका है। ये वाला भी हिस्सा आपको बीनने हैं। जिस तरीके से नीचे का भाग बनाए थे उसी बात को रिपीट करनी है दोनों साइड से। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बीन चुकी हूँ और ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए ये वाला औंठे का हिस्सा निकालनी है। अब देखिए ये जो गांठ वाला है इसको आपको बीनना है और पीछे का जो सीधी वाला है इसी को आपको बिना बिना उतारना है। गलती से भी ये पीछे का सीधी वाला फंदे बीनेंगे तो ये बिगड़ जाता है, इसलिए ध्यान से आपको बीनना है। पीछे का सीधी फंदे बिना बिना आगे का गांठ वाला बीनना है। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए नौ फंदे का ये फिंगर बनाएंगे। मतलब इधर हम टोटल फंदे को पांच भाग में लगाकर बनाने वाले हैं। अब देखिए इधर मैं नौ फंदे में फिर बिनूंगी। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। इस तरीके से नौ फंदे का ये डिजाइन बीनते जाएंगे।
अब देखिए मैं इसी तरीके से इसका ऊपर बीनते हुए बनाती हूँ। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए ये इतनी बीन चुकी हूँ, जितनी आपका औंठे का लंबाई है उतनी आपको इसी तरीके से बीनने है। अब देखिए इतनी बीनने के बाद अब देखिए ये धागा मैं कट कर रही हूँ। तो देखिए कट करने के बाद इधर का फंदे निकालते हैं। तो देखिए इसको दो भाग में लगानी है फिर। तो देखिए इसका एक एक करते हुए इस तरीके से फंदे लेना है। तो देखिए सारी फंदे इसी तरीके से सुई में लेने के बाद इस तरीके से खींचना है। अब फिर सारी फंदे में एक एक बार सुई से फिर सिलना है। सिलने के बाद इसका ऊपर नक लगाएंगे। अब देखिए ये जो बाकी का वेस्टेज धागा है ये आप इधर लग कर सकते हैं। ये मैं लग कर चुकी हूँ। अब देखिए लक लगाने से इधर होल ना आए इसलिए आपको लक लगानी है। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है ये औंठे। देखिए इधर बिना होल का ये बनकर आता है, इसलिए आपको इसी तरीके से धागा लक लगानी है। अब देखिए ये औंठे बनने के बाद ये जो देख रहे हैं इसका लंबाई ये आने के लिए दोनों साइड से आपको बिनना है, एक सीधी साइड से और एक बैक साइड से। और इतनी बिनने के बाद फिर इसका ऊपर ये जो लंबाई है ये पूरा हो जाता है और बाकी का तीन औंठे फिर इसका ऊपर बना लेना है। अब देखिए यहाँ से फिर धागा डालनी है और थोड़ी खींचकर इधर गांठ लगानी है। तो देखिए एक फंदा उल्टा, सीधी फंदे बिना बिना, फिर एक फंदा उल्टा, फिर बैक साइड का बिना बिना, इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इस तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। उल्टी फंदे बिनने हैं, पीछे का सीधी फंदे बिना बिना, इसी बात को रिपीट करते हैं। अब देखिए दूसरी साइड से भी, अब देखिए सीधी फंदे बिना बिना, उल्टी फंदे बिनना है, सीधी फंदे बिना बिना, उल्टी फंदे बिनना है। इसी बात को रिपीट करते हुए मैं इसका ऊपर बीनती हूँ। अब देखिए मैं लास्ट में आ रही हूँ, उल्टी फंदे बीनना है, सीधी फंदे बिना बिना, उल्टा फंदा बीनना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनने के बाद अब देखिए दूसरी साइड पलटनी है। तो देखिए इसका ये जो लंबाई है ये पूरा हो चुका है। फिर इसका ऊपर औंठे बनानी है। अब देखिए सीधी फंदे बिना बिना, एक दो तीन चार पाँच छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह फंदे फिर आपको इस तरीके से बीनना है। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। अब देखिए इधर भी दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। इसी तरीके से बारह बारह फंदे तीन भाग में लगाकर फिर इसका ऊपर बीनेंगे। धागा अपनी ओर, सीधी फंदे बिना बिना उल्टी फंदे बीनना है, सीधी फंदे बिना बिना उल्टी फंदे बीनने हैं। इसी तरीके से बीनने से ये दोनों पैनल का एक साथ में बीन कर आ जाता है। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर मैं बीनती हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए जिस तरीके से हम बाकी का दो औंठे बनाए थे उसी तरीके से ये भी बनाएंगे। देखिए यहाँ से आपको धागा डालनी है। अब देखिए इस तरीके से धागा लगानी है और धागा लगाने के बाद इधर साइड गांठ लगाएंगे। जिस तरीके से हम बाकी में गांठ लगाए थे उसी तरीके से। अब देखिए ये धागा मैं लंबा रख रही हूँ ताकि ये जिस तरीके से इधर होल ना आए, इसलिए आपको इसी धागे से कुरुसे से लग करनी है। अब देखिए यहाँ से आपको बीनना है, सीधी फंदे बिना बिना उल्टी फंदे बीनने हैं। इसी बात को रिपीट करेंगे। इधर बारह फंदे लेकर ये ओठे बना रही हूँ। साइज का हिसाब से फंदे गड़बड़ करा सकते हैं। टोटल फंदे को आपको पांच भाग में लगाकर इसी तरीके से आपको बीनना है। अब देखिए ये सीधी फंदे है, इसलिए बिना बिना गांठ वाला बीनना है, फिर सीधी फंदे बिना बिना गांठ वाला बीनना है। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए इसी तरीके से आपको बीनते हुए बनानी है। अब देखिए बाकी का दो जितनी लंबाई है उतनी लंबाई इसका भी बीनेंगे। अब देखिए ये लंबाई पूरा हो चुका है। अब देखिए लंबाई पूरी होने के बाद बाकी का जिस तरीके से हम फंदे बंद कर रहे थे उसी तरीके से इसका भी बंद करने हैं। देखिए इसी तरीके से एक एक करते हुए सारी फंदे में हम सुई डालते हैं। तो देखिए इधर साइड का भी इसी तरीके से, फिर देखिए सारी फंदे में एक एक बार फिर सुई डालनी है। तो देखिए इस तरीके से सुई डालने के बाद इधर साइड एक दो बार लॉक लगानी है। देखिए इस तरीके से लॉक लगानी है, एक दो बार और लॉक लगा सकते हैं, मजबूत बने इसलिए। तो देखिए अब ये धागा कट करनी है। ये इसका बैक साइड है, ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए इधर का ये जो हिस्सा है ये सिलने है। अब देखिए दोनों साइड का एक एक चेन लेकर आपको इसका सिलाई करनी है। अब देखिए इसमें मैं सिलाई करती हूँ, फिर बनने के बाद यह कैसे नज़र आता है फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अब देखिए मैं सिलाई कर चुकी हूँ। सिलाई करने के बाद ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो ये पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। ये आप कलाई का हिसाब से फंदे लेकर किसी भी साइज का बना सकते हैं। अब देखिए ये दोनों साइड से आप पहन सकते हैं।